हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप russian करेंसी को indian rupees में कैसे आप कन्वर्ट करके देख सकते हैं, या आप russia काम करने के लिए जाना चाहते हैं, या फिर आप या वहां से इस महीने सैलरी सेंड कर रहे हैं, या फिर आप सिर्फ पता करना चाहते हैं कि russian करेंसी को indian rupees में कितना मिलता है, तो आज की वीडियो में सीख जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले एक मोस्ट इम्पोर्टेंट बात बताना चाहता हूँ कि किसी भी देश की जो करेंसी रहती है उसमें उतार चढ़ाव यानी कि कभी उसका रेट हाई हो जाता है और किसी दिन उसका रेट लो हो जाता है। तो चलिए हम कैसे पता करेंगे, क्योंकि उसको डेली चेक करना जरूरी रहता है कि उसका आज का रेट कितना चल रहा है और क्या चल रहा है। तो चलिए कैसे आप डेली इसको चेक कर सकते हैं आज की वीडियो में सीख जाइएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको कोई भी एक ब्राउज़र अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन कर लेना है। चलिए मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन, तो यहाँ पे आप क्रोम ब्राउज़र के थ्रू या फिर कोई भी ब्राउज़र के थ्रू आप जा सकते हैं, या फिर गूगल का सर्च बार के थ्रू भी आप जा सकते हैं। तो चलिए मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज दिखाई देता है। अब यहाँ पे आपको सर्च और टाइप वेब एड्रेसेस लिखा हुआ, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर लिखना है Russian russia currency in indian rupees. चलिए हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं। जैसे हमने सर्च किया यहाँ पे, जैसे कि आप देख रहे हैं 1 russian rouble equal to एक रुपया तैंतीस पैसा india में आपको मिलेगा। यानी कि वहाँ के से जब आप एक रुपया सेंड करेंगे तो आपको india में एक रुपया तैंतीस पैसा मिलेगा, यानी कि थोड़ा ज़्यादा है। ओके, तो इस तरीके से आप ज़्यादा अमाउंट वहाँ से सेंड कर रहे हैं इस महीने, तो यहाँ पे russian रूबेल जो लिखा हुआ है यहाँ पे 1 है, यहाँ पे आपको अमाउंट ज़्यादा बढ़ा देना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल वहाँ से आप इस महीने आप वहाँ से फॉर एग्जांपल दस हज़ार russian रूबेल सेंड कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपको india में आपको तेरह हज़ार दो सौ पिचासी रुपये मिलेंगे। तो इस तरीके से आप यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे, russian रूबेल यहाँ पे डालेंगे और नीचे indian rupees में खुद ब खुद आपको कन्वर्ट होकर मिलेगा। और यहाँ पे जैसे कि देख रहे हैं, मैंने बताया कि यहाँ पे किसी भी देश की करेंसी रहती है वो अप एंड डाउन ऊपर नीचे यहाँ पे हुआ है, यानी कि डेली रेट एक नहीं रहता है, किसी दिन कम हो जाता है, किसी दिन ज़्यादा रहता है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगी, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।